हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस क्लास में हम कक्षा 10 विज्ञान विषय की वर्कबुक 2023-24 के अध्याय 9 प्रकाश का परावर्तन एवं अपवर्तन के कार्यपत्रक 29 को सॉल्व करना सीखेंगे। हमने कार्यपत्रक 1 से लेकर 28 तक सभी को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, अपवर्तन की परिभाषा लिखिए। क्या करना है आपको? आपको अपवर्तन की क्या लिखनी है? परिभाषा लिखनी है। तो देखो अपवर्तन क्या होता है? जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो यह अपने मार्ग से क्या हो जाती है? विचलित हो जाती है। जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में क्या करती है? प्रवेश करती है, तो वो अपने मार्ग से क्या हो जाती है? विचलित हो जाती है। तो प्रकाश की किरण का अपने मार्ग से विचलित हो जाना क्या कहलाता है? प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। प्रकाश की किरण का अपने मार्ग से विचलित हो जाना क्या कहलाता है? प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। जैसे कि यहाँ पर ये एक्स वाई एक क्या है? एक आपकी सतह दी हुई है, ठीक है। यहाँ पर आपकी जो ए ओ है ये क्या है? आपतित प्रकाश की किरण है। क्या है? आपतित प्रकाश की किरण है, यानी आपतित किरण है, ठीक। फिर बात करें आपकी ओ बी, ये क्या है? ये आपकी अपवर्तित किरण है। अपवर्तन के बाद लौटने वाली किरण कौन सी है? अपवर्तित किरण है, ठीक। ये आपका अपवर्तक पृष्ठ है, ये अभिलंब है, और ये क्या है? ये आपका आपतन कोण है, और ये आपका कौन सा है? ये आपका अपवर्तन कोण है, ठीक। तो अपवर्तन का मतलब क्या है कि जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वो अपने मार्ग से क्या हो जाती है? विचलित हो जाती है। इस घटना को ही कहते हैं प्रकाश का अपवर्तन। चित्र आपके सामने दिया हुआ है कि प्रकाश की किरण माध्यम एक से जब माध्यम दो में प्रवेश कर रही है तो इसके मार्ग में क्या हो रहा है? कुछ परिवर्तन हो रहा है। तो इस मार्ग से परिवर्तन को ही कहा जाता है प्रकाश का अपवर्तन। आगे बात करें प्रश्न संख्या दो आपके सामने दिया हुआ है कि सघन माध्यम एवं विरल माध्यम से आपका क्या तात्पर्य है, प्रत्येक का एक एक उदाहरण भी दीजिए। सघन माध्यम और विरल माध्यम से क्या मतलब है और आपको एक एक उदाहरण देना है। तो हमने यहाँ पर बहुत विस्तार से समझाया है कि सघन माध्यम और विरल माध्यम में अंतर क्या है और हमने उनके उदाहरण भी दिए हैं। तो देखें, एक तरफ हमने लिखा है सघन माध्यम और दूसरी तरफ हमने लिखा है आपका कौन सा माध्यम, दूसरी तरफ हमने लिखा है आपका विरल माध्यम या दुर्लभ माध्यम।
विरल की जगह कभी कभार दुर्लभ भी लिखा हुआ आ सकता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। विरल माध्यम का ही दूसरा नाम क्या है? विरल माध्यम का ही दूसरा नाम है आपका दुर्लभ माध्यम। देखो सघन माध्यम क्या होता है कि जितने भी सघन माध्यम होते हैं उनका जो घनत्व है, घनत्व क्या होता है? अधिक होता है। ठीक है, घनत्व का मतलब क्या होता है? D equal to M upon V. M क्या है? M है आपका द्रव्यमान और V क्या है? V है आपका आयतन। तो जितने भी सघन माध्यम होते हैं उनका घनत्व अधिक होता है। मतलब क्या है कि एक निश्चित आयतन में अधिक द्रव्यमान से क्या होते हैं? भरे होते हैं। जब कम आयतन के अंदर द्रव्यमान अधिक होता है तो उसे हम कहते हैं कि इसका घनत्व अधिक है, यानी वो ज्यादा सघन है। वही बात करें दुर्लभ या विरल माध्यमों की, तो उनका जो घनत्व है वो क्या होता है? कम होता है। मतलब क्या है कि उनमें प्रति इकाई आयतन में द्रव्यमान क्या होता है? द्रव्यमान कम होता है। दूसरा अंतर क्या है कि जब प्रकाश हल्के पदार्थ से यानी विरल माध्यम से सघन पदार्थ की ओर, हल्के पदार्थ से सघन पदार्थ की ओर बढ़ता है तो सघन माध्यम प्रकाश को अधिक मोड़ देता है, क्योंकि सघन माध्यम के अंदर जो प्रकाश की चाल है वो क्या हो जाती है? वो कम हो जाती है। इस वजह से जो प्रकाश की किरण है वो अभिलंब की तरफ मुड़ जाती है। जबकि बात करें कि जब प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाता है तो उसके मार्ग में प्रकाश का विचलन क्या होता है? कम होता है। यहाँ पर थोड़ा उल्टा लिखा हुआ है, देखो कि जब प्रकाश हल्के माध्यम से यानी विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाता है तो वो प्रकाश को क्या कर देता है? अधिक मोड़ देता है। ठीक, तो सघन माध्यम है वो प्रकाश को अपनी ओर ज्यादा मोड़ देता है। वही सघन माध्यम से जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम में जाती है तो जो मार्ग है प्रकाश का, उसमें जो विचलन है वो बहुत ही कम देखने को मिलता है, क्योंकि विरल माध्यम के अंदर प्रकाश की जो चाल है, जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाता है तो प्रकाश की चाल क्या हो जाती है? प्रकाश की चाल बढ़ जाती है। इस वजह से विचलन बहुत ही कम देखने को मिलता है। अगला, सघन माध्यमों में कण एक साथ एकत्रित होते हैं और वो एक दूसरे के साथ अधिक संपर्क करते हैं। वही दुर्लभ माध्यम में कण अधिक फैले हुए होते हैं और वो एक दूसरे के साथ बहुत ही कम संपर्क में रहते हैं। सघन माध्यम में जो तरंगें होती है वो धीमी गति से चलती है, क्योंकि उन्हें निकट संकुलित कणों से अधिक प्रतिरोध का सामना करना पड़ता है, क्योंकि सघन माध्यम में पदार्थ के कणों का बीच का जो आकर्षण बल होता है वो ज्यादा होता है। इस वजह से उनके अंदर जो तरंगे प्रवेश करती है उन्हें ज्यादा प्रतिरोध अथवा विरोध का सामना करना पड़ता है। इस वजह से तरंगों की गति क्या हो जाती है? धीमी पड़ जाती है। वही बात करें विरल माध्यम या दुर्लभ माध्यम की, तो इसमें जो तरंगे होती है वो तेजी से चलती है, क्योंकि कणों की विरल व्यवस्था से प्रतिरोध क्या होता है? कम होता है। और बात करें उदाहरण की, तो कांच, पानी और हीरा किसके उदाहरण है? सघन माध्यम के उदाहरण है। वही वायु, गैस और निर्वात ये किसके उदाहरण है? विरल माध्यम के उदाहरण है। यहाँ पर देखो मैंने दूसरी परिभाषा और समझाई हुई है कि सघन माध्यम वे होते हैं जिनमें से गुजरने पर प्रकाश की गति क्या हो जाती है? कम हो जाती है।
सघन माध्यम वे माध्यम होते हैं जिनका घनत्व अधिक होता है, यानी उनमें से जब प्रकाश की किरण गुजरती है तो प्रकाश की गति क्या हो जाती है? कम हो जाती है। जब प्रकाश पानी या फिर कांच से होकर गुजरता है तो उसकी गति कम हो जाती है, जिससे वे माध्यम ऑप्टिकली क्या हो जाते हैं? सघन हो जाते हैं। पानी हवा की तुलना में प्रकाशिक रूप से क्या होता है? सघन होता है, क्योंकि पानी में प्रकाश की गति हवा की तुलना में क्या होती है? कम होती है। तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि सघन माध्यम वे माध्यम होते हैं जिनमें से प्रकाश के गुजरने पर प्रकाश की गति कम पड़ जाती है, वही विरल माध्यम के अंदर प्रकाश की गति अधिक होती है। ये अंतर भी हम बता सकते हैं। ठीक, आगे बात करें प्रश्न संख्या तीन, किसी दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब वस्तु के आकार के समान है और कैसा है? उल्टा है, तो फिर वो दर्पण कौन सा है? एक दर्पण है जिसकी मदद से बनने वाला जो प्रतिबिंब है वो कैसा है? आकार में समान है और उल्टा है, तो वो दर्पण होगा आपका अवतल दर्पण। कौन सा होगा? अवतल दर्पण। अब देखो यहाँ पर मैंने नोट डाल के भी लिखा है कि अवतल दर्पण और समतल दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब बनते हैं उनमें अंतर क्या है। तो अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब वक्रता केंद्र पर कैसा बनता है? वास्तविक बनता है, उल्टा बनता है और वस्तु के बराबर आकार का बनता है। कब? जब वस्तु अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर रखी जाती है। ठीक है, अब बात करें समतल दर्पण की, तो समतल दर्पण के द्वारा निर्मित जो प्रतिबिंब होता है वो कैसा होता है? आभासी होता है और सीधा होता है, अर्थात उस प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता। और दर्पण के पीछे प्रतिबिंब की जो दूरी होती है वो दर्पण के सामने वस्तु की दूरी के समान होती है। मतलब वस्तु दर्पण के आगे जितनी दूरी पर होगी प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतना ही बनता हुआ दिखाई देगा। निर्मित प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के क्या होता है? समान होता है। कब? ये आपको ध्यान रखना है। देखो थोड़ा सा फर्क है कि अवतल दर्पण के केस में प्रतिबिंब वास्तविक उल्टा बनता है और वस्तु के आकार का बराबर बनता है, लेकिन समतल दर्पण के अंदर प्रतिबिंब कैसा बनता है? आभासी और सीधा और वस्तु के आकार के बराबर बनता है। तो ये दोनों के अंदर थोड़ा सा अंतर है। आगे बात करें प्रश्न संख्या चार, दिया हुआ है कि लेंस सूत्र को लिखकर प्रतीकों के नाम लिखिए। क्या करना है? लेंस के सूत्र को लिखकर आपको प्रतीकों के नाम लिखने हैं। तो लेंस का सूत्र क्या है? One upon U plus one upon V बराबर वन अपॉन एफ। ये क्या है? लेंस का सूत्र है। यदि दर्पण का पूछे तो one upon U minus one upon V बराबर वन अपॉन एफ। ये किसका सूत्र है? दर्पण का। अब देखो v क्या है? V है लेंस से छवि की दूरी यानी प्रतिबिंब की दूरी। U क्या है? लेंस से वस्तु की दूरी। और F क्या है? F आपकी फोकस दूरी है। ठीक है, आगे बात करें प्रश्न संख्या पांच।
दिया हुआ है कि स्नेल का नियम और उसका सूत्र लिखिए। क्या लिखना है आपको? स्नेल का नियम क्या है और उसका सूत्र लिखना है। तो स्नेल का नियम क्या कहता है कि जब कोई प्रकाश की किरण, जब कोई प्रकाश की किरण किन्हीं दो माध्यमों के सीमा पृष्ठ पर तिरछी आपतित होती है, जब प्रकाश की किरण दो माध्यमों का जो सीमा पृष्ठ होता है उस पर जब तिरछी आपतित होती है तो आपतन कोण की ज्या, आपतन कोण की ज्या मतलब साइन आई तथा अपवर्तन कोण की ज्या यानी साइन आर का जो अनुपात है वो क्या होता है? नियतांक होता है, निश्चित होता है, जिसे पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का क्या कहते हैं? अपवर्तनांक कहते हैं। और इस नियम को कहते हैं स्नेल का अपवर्तनांक नियम। मतलब sine I upon sine R equal to constant यानी स्थिरांक। ठीक है, इसे ही कहते हैं स्नेल का नियम। इसे क्या कहते हैं? स्नेल का नियम कहते हैं। अगला है प्रश्न संख्या छह, टिंडल प्रभाव क्या है? वैसे ये बिल्कुल छोटा सा प्रश्न है, लेकिन मैंने इसको विस्तार से समझाया है कि पृथ्वी के चारों ओर क्या है? वायुमंडल है, जिसमें धूल कण, जलवाष्प आदि क्या है? उपस्थित है। तो सूक्ष्म कणों का एक विषमांगी मिश्रण है, यानी हम कह सकते हैं कि हमारा जो वायुमंडल है वो अलग-अलग प्रकार के सूक्ष्म कणों का क्या है? एक विषमांगी मिश्रण है। अब जब प्रकाश की किरण पुंज ऐसे सूक्ष्म कणों से टकराती है, जब प्रकाश की किरणें या प्रकाश का जो किरण पुंज है वो जब इन सूक्ष्म कणों से टकराता है तो उस किरण पुंज का मार्ग हमें दिखाई देने लगता है। क्यों? क्योंकि इस कणों से विसरित जो प्रकाश है वो परावर्तित होकर हमारे पास पहुंचता है और कोलाइडी कणों के द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन को ही क्या कहा जाता है? टिंडल प्रभाव कहा जाता है। या दूसरे शब्दों में कहूं तो जब प्रकाश की किरणें किसी कोलाइडी विलयन में से होकर गुजरती है तो उसका क्या हो जाता है? प्रकीर्णन, यानी प्रकाश का जो मार्ग है वो क्या हो जाता है? फैल जाता है। इसी वैज्ञानिक घटना को टिंडल प्रभाव कहा जाता है। जैसे उदाहरण की मैं बात करूं तो धूल अथवा धुएं से भरे कमरे में किसी छोटे से छिद्र से होकर प्रवेश करने वाला जो प्रकाश पुंज होता है, प्रकाश पुंज में हम कणों को उड़ते हुए देख सकते हैं। जब आपके घर के अंदर छोटी सी ऊपर रोशनदान होती है और उस समय जब सुबह का प्रकाश आता है तो आपको प्रकाश का पूरा मार्ग दिखाई देता है और उस पूरे प्रकाश के मार्ग के अंदर आपको धूल कण दिखाई देते हैं। एक इसका उदाहरण है टिंडल प्रभाव का। दूसरा, घने जंगलों के वितान में सूर्य की किरणों का गुजरना। जब बहुत घना जंगल है और उसमें जब सूर्य की छोटी किरणें प्रवेश करती है तो आपको पूरा जो मार्ग है वो क्या होता है? बिल्कुल एकदम स्वच्छ दिखाई देता है और प्रकाश का जो मार्ग होता है किरण पुंज वो बिल्कुल फैले हुए क्षेत्र में दिखाई देती है। वो किसका प्रभाव है? टिंडल का।
फिर जंगल के कुहासे में जल की सूक्ष्म बूंदों द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन। इसी तरह जब बारिश के समय होती है तो जब जल की छोटी छोटी बूंदें वायुमंडल में रह जाती है तो उन बूंदों के द्वारा भी प्रकाश का प्रकीर्णन किया जाता है, यानी प्रकाश के मार्ग को फैला दिया जाता है। जैसा कि आपके सामने चित्र में दिया हुआ है, देखो ये टिंडल प्रभाव का चित्र है। उसमें क्या हो रहा है, देखो ये प्रकाश की किरण पुंज यहाँ पर क्या कर रही है, प्रवेश कर रही है। तो इस माध्यम के द्वारा जो कि कोलाइडी विलयन है, इसके द्वारा प्रकाश के मार्ग को क्या कर दिया जाता है, फैला दिया जाता है। जैसा कि दूसरा चित्र दिख रहा है आपको जंगल का, इसमें देखो घना जंगल है, इसमें जब सूर्य के प्रकाश की जो किरण पुंज है वो प्रवेश करता है तो प्रकाश का जो मार्ग है वो हमें एक विस्तृत रूप में दिखाई देता है, है ना। यही क्या है आपका, यही आपका टिंडल प्रभाव है। आगे बात करें प्रश्न संख्या सात, अपवर्तन के नियम बताइए। क्या करना है आपको, अपवर्तन के नियम बताने हैं। तो अपवर्तन के कितने नियम हैं, अपवर्तन के दो नियम हैं। अपवर्तन कैसे कैसे हैं, तो जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वो अपने मार्ग से क्या हो जाती है, विचलित हो जाती है, इसी को कहा जाता है अपवर्तन। तो देखो पहला नियम क्या है, पहला नियम है आपका कि आपतित किरण, अभिलंब तथा अपवर्तित किरण तीनों एक ही तल में होते हैं। आपतित किरण का मतलब है कि जो स्रोत है वहां से आने वाला प्रकाश, कि जो किरण है वो होगी आपकी आपतित किरण। फिर अभिलंब, ये जो परावर्तक पृष्ठ है जहां पर एक किरण टकरा रही है, जब यहाँ पर हम एक 90 डिग्री के कोण की रचना कर देते हैं तो उसे कहते हैं अभिलंब। और अपवर्तित किरण है अपवर्तन के बाद लौटने वाली किरण। तो पहला पॉइंट क्या है कि आपतित किरण, अभिलंब और अपवर्तित किरण तीनों कहां पर होते हैं, एक ही तल के अंदर मौजूद होते हैं। और दूसरा नियम क्या है कि आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात क्या होता है, एक कांस्टेंट होता है, जिसे हम पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे का अपवर्तनांक भी कहते हैं और इसे N1 अथवा N21 से प्रदर्शित भी किया जाता है। स्नेल का नियम क्या कहता है, sine I upon sine R equal to constant, यानी N21, यानी कि जो पहला माध्यम है दूसरे माध्यम के सापेक्ष पहले माध्यम का अपवर्तनांक। ठीक, ये था आपका अपवर्तन का दूसरा नियम। तो इस तरह हमने आपके कार्यपत्रक के जितने भी प्रश्न दिए गए थे उन सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। ठीक है, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।